दुनिया का कोई संत चाहे कितना भी बड़ा सम्यक सम हो, बुद्ध भी क्यों न हो वो अपनी बात को, अपनी वानी को, अपने विचार को, अपनी फिलोसफी को, अपनी एजूकेशन को जो उसने रिसर्च करके डिस्कबर की है या रीड डिस्कबर की है चाहे वो natural है, चाहे वो fixious है उसको दुनिया के लोगों तक दुनिया में नहीं फैला सकता जब तक उसके पास में एक बहुत बहतरीन टीम ना हो बिना टीम, बिना लोगों के और बिना trained लोगों के अपनी बात को, अपनी philosophy को, अपने विचार को पहुचाना तब भी असंभव था, आज भी असंभव है भगवान बुद्ध की जो टीम थी, वो बड़ी लाजवाब थी मैं यहाँ आपको टीम के सभी मेंबरान से, सभी मेंबर्स से एक-एक करकर रूबरू कराऊंगा, परिचित कराऊंगा इस स्रीज में सबसे पहले आनंद को हम परिचित कराएंगे क्योंकि आनंद के बिना भगनवान बुद्ध, तताकत बुद्ध, अमिताप, अधूरे हैं अधूरे क्या कहेंगे कि जो बातें जीवन भर उन्होंने बताई हैं उनको अगर सभी को याद करने वाला कोई रहा है, तो वो आनंद ही है आनंद का परिचे बाद में आएगा, आज की स्रीज में हम सबसे पहले उनके पांच शांदार गुणों, जो उनकी characteristics है, जो उनकी properties है, उनके बारे में बात करेंगे आनंद बहुत सुथ थे, बहुत सुथ का मतलब है, जो कोई बोलता था, उसको वो सुन लेते थे यानि कि अधिकतर बात को सुनके वो याद कर लेते थे उनकी memory बहुत अच्छी थी, यह कह सकते हैं कि उनकी जो memory की hard disk है, वो बहुत ज़्यादा TB, GB, GG यानि कि उनके terabyte, megabyte, gigabyte बहुत ज़्यादा थे और जो वो सुनते थे उसको word to word यानि अखर to अखर याद कर लेते थे और एक सर्त्य उन्होंने रखी थी भगमान बुद्ध से, जो हम अगले episode में बात करेंगे, कि वो कैसे good manager बने, अच्छे manager बने इसलिए भगमान बुद्ध के, भगनवान बुद्ध के expire होने के बाद, खतम होने के बाद में, जब ये समझ से आई कि उन्होंने कब कब कहा कहा था, तो आनन्द ने सारी बातें संदर्ब के साथ बताई, जो कि सारे historian factors पे, सारे historical facts जितने भी हैं, एतियासिक तक्थे जितन साक्ष जितने भी हैं, पुरुफ जितने भी हैं, उन पे खरी उतरती है, दूसरी थी, वो बहुत अच्छे, सबसे बढ़िया सती मान थे, सती मान का मतलब है कि वो हमेसा एक ऐसी अवस्था में रहते थे, कि ना काहु से दोस्ती, ना काहु से बैर, यानि किसी से उनका जग भगमान बुद्ध से कौन मिलने आ रहा है, कौन मिलने नहीं आ रहा है, इस काम के लिए वो हमेसा एक ही स्केल से, एक ही प्रमाने से देखते थे सबी लोगों को, सती मान थे, समता में रहने वाले थे, तीसरा उनका जो गुण है वो है गती मान, यानि कि वो निरालस थे, उ वो हमेसा त्यार रे रहते थे, उनकी गती, उनकी मुवमेंट, उनकी स्पीड कभी भी कम नहीं होती थी, उनका उत्सा कम नहीं होता था, 24 घंटे काम करने वाले मैनेजर, यानि कि उनके परसनल असिस्टेंट, 24 घंटे के, जब भी किसी बात की आस्ट्या भग्नमान बुद का था, सिवाए भग्मान बुद्ध को असिस्ट करने के और मैनेज करने के, उनका चौथा गुण है धिती मन्तू, धिती मन्तू का मतब है कि वो बहुत ज़्यादा पेसेंस वाले थे, धैर्रेवान थे, धीरज वाले थे, यानि सुधीर थे, बहुत ज़्यादा धीर गंब है, वो सभी को बहुत धैरे से सुनते थे, उनको पूरा समय देते थे, और कभी ऐसा महसूस नहीं होने देते थे, कि उनको कोई जल्दी है या कोई और काम भी है, कि गुण उनका बहुत बढ़िया गुण था, और पांचमा उनका गुण था, बहुत अच्छी सर्विस करने यानरी बहुत अच्छी सेवा करने गा, बहुत अच्छा काम करने गा, उपठाखा कान, का मतलब है उपठाखा कान, यानि जो सिवा करते थे, उनकी सिवा और सर्विस की बात, इस बात से अंताजा लगाए जा सकता है, कि भगनमान बुद्ध कब क्या चाहते हैं, कब उनका कौन सा समय हो गया है, कब उनको गरम पानी चाहिए, कब ठंडा पानी चाहिए, कब कोई मिलने के लिए आएगा, कब कैसे होगा, वो बहुत पहले से ही समझ जाते थे, इसलिए उनके काम बड़े सुचारो रूप से चलते थे, ये किसी गुड मैनेजर की जो क्वालिटीज हैं, ये सारी आनन्द हैं, एक एक करके और ज़्यादा डवलप की, इसलिए जो इंडियन इंस्ट्टूट आफ मैनेजमेंट, मैं जो मैनेजर का कोर्स सिखाय जाता है, आप कह सकते हैं कि आनन्द IIM, यानि इंडियन इंस्ट्टूट आफ मैनेजमेंट के संस्थापाक, यानि कि उसके एस्टाबलिस करने वाले, उसको बनाने वाले, या उसक को एक अच्छी तरह से बताने वाले या उसके फाउंडर आप उनको कह सकते हैं ऐसे अच्छा मेनेजर बना जाता है क्योंकि किसी कंपनी को चलाना कंपनी प्रॉफिट देती है पैसा देती है सारी सुभधाय देती है मेनेजर को मेनेजर इस लालस में काम करता है बगर यहां तो सब देना ही देना है यहां कोई तंखा नहीं है यहां कोई एप्रिशेशन नहीं है यहां कोई तरफ्की नहीं है यहां तो सिर्फ पूरे जीवन आपको खपना है और सेवा देनी है बिना किसी जटन के और वो आनंद ने पूरे जीवन एक सो बीस साल जीवन के उन्होंने जिये और भगवान बुद्ध 80 साल रहे 80 साल की एश तक जब तक वो एक्सपाय ने हुए तब तक उन्होंने सेवा की आगे की जो स्रीज है हम उसमें आनंद के परिचे के वारे में बताएंगे कैसे आनंद का जनम हुआ कैसे आनंद बहुत अच्छे मेनेजर बने आनंद के साथ क्या-क्या भग्नमान की बाते हुई कैसे कैसे बुद्धने क्या-क्या बाते उसे कहीं आनंद से कुछ गलतियां भी हुई है उन गलतियों के वारे में भी हम यहां जिक्र करेंगे धन्यवाद।